तो कहानी के शुरू में हमें कुछ स्टूडेंट्स को दिखाया जाता है जो अपने काम की वजह से रात तक school में ही रुके हुए थे। ये सभी दोस्त थे। काम करते हुए अचानक लाइट चली जाती है। तब बोर हो रहे थे। तब Shinozaki एक कागज की गुड़िया बनाकर कैंडल लाइट में इन सबको एक कहानी सुनाती है। एक छोटी बच्ची की कहानी जो एक एलिमेंट्री school से गायब हुई थी। असल में लोगों का मानना था कि वो school ही कर्स था, जहाँ पहले एक नर्स का अजीब तरीके से मर्डर हुआ और फिर तीन बच्चे एक ही दिन में गायब हो गए, जिनमें से दो की लाश कुछ दिन बाद school से ही मिली और एक बच्ची आज तक गायब है। कोई नहीं जानता कि वो कहाँ गई। Shinozaki कहती है, इंटरेस्टिंग बात ये कि हमारे school उसी एलिमेंट्री school को तोड़कर बनाया गया है। उसके ये कहते ही यहाँ लाइट भी वापस आ गई। तभी उनकी टीचर भी वहाँ आ गई। इन सभी बच्चों को घर जाने का कहती हैं। जाने से पहले Shinozaki सबसे कहती है, अरे रुको, उस कहानी से जुड़े ritual को तो सुन जाओ। माना जाता है कि अगर उस गायब हुई लड़की की डॉल बनाकर कुछ स्पेल्स बोले जाएं और फिर उस डॉल को एक साथ पकड़कर फाड़ दिया जाए और उसके टुकड़े संभाल कर रखे जाएं, तो ritual करने वाले दोस्त कभी एक दूसरे से अलग नहीं होंगे। अगर हम भी ये ritual करें तो हम भी हमेशा साथ रहेंगे जैसे अब हैं। ये सुनकर सभी उसके बताए ritual को करने के लिए मान जाते हैं और एक साथ उस कागज की डॉल को पकड़कर कुछ स्पेल्स बोलकर उस डॉल को एक साथ फाड़ देते हैं। अब सब लोग खुश थे और excited थे कि वो हमेशा साथ रहेंगे, लेकिन तभी अचानक उनके school में ज़लज़ला आ जाता है। जमीन अजीब भयानक तरीके से हिलकर टूटने लगी। इन्हें यहाँ से भागने का वक्त भी नहीं मिला और एकदम से सारे के सारे उस जमीन के अंदर धंस गए। जहाँ ये लोग गिरे थे ये अंधेरी जगह थी। कहीं दूर से इन्हें रोशनी आती नजर आई, जहाँ इन्हें इनकी टीचर ले जाती है और यहाँ आकर इन्हें मालूम होता है कि Shinozaki की ritual की वजह से ये सब लोग किसी तरह उसी एलिमेंट्री school के अंदर आ गए थे जिसकी कहानी उसने सुनाई थी। बाहर जाने का भी कोई रास्ता नहीं था। चीज़ों का पता चलाने के लिए ये लोग इधर उधर देखते हैं तो इन्हें एक किताब मिलती है जिसमें उसी ritual के बारे में लिखा हुआ था कि जो भी उस ritual को करता है वो एक दूसरे यूनिवर्स में पहुंच जाता है, जो यूनिवर्स बिल्कुल एलिमेंट्री school जैसा है और कर्स्ड है। इस यूनिवर्स में उस बच्ची के गुमने की वो कहानी छुपी है जिसके बारे में कोई नहीं जानता। यही पढ़ते हुए अचानक इन्हें बाहर से अजीब आवाज आई। फौरन एक बच्ची बाहर चेक करने गई तो किसी ने उसके सर पे हथौड़ा मार दिया, कुछ इस तरह से कि उसका सर और मुंह दोनों फट गए और वो वहीं मर गई। उसकी इतनी भयानक मौत देखकर सभी बच्चे डर कर वहां से भाग जाते हैं और एक दूसरे से अलग हो जाते हैं। यहाँ Naomi किसी चीज से टकरा कर गिर गई थी, इस वजह से उसके पाँव में मोच भी आ गई और जब वो उठी और उसने नीचे देखा कि वो किस चीज से टकराई थी तो उसके होश ही उड़ गए, ये देखकर कि नीचे एक गली सड़ी लाश पड़ी थी जिसके ऊपर कीड़े चल रहे थे और इसे देखकर वो बेहोश हो गई। इस लाश को देखकर इन्हें ये भी मालूम हुआ कि वो ही नहीं, यहाँ पर पहले भी लोग उस ritual को करने के बाद आकर फंस चुके हैं और जो यहाँ आता है वो मारा जाता है। इधर Naomi की जो दोस्त उसके साथ थी वो उसे उठाकर मेडिकल रूम में लेकर आती है, उसकी पट्टी करती है। Naomi हमेशा अपने पास एक डायरी रखा करती थी। उसकी दोस्त देखती है कि उसकी डायरी कहीं गिर गई, जिसे वो ढूंढने के लिए वहां से चली जाती है।
और इतने में ही यहाँ Naomi को होश आ जाता है। ये लगा कि उसके दोस्त उसे धोखा दे गई, उसे यहाँ पे छोड़ गई। मुश्किल से वो बेड से नीचे उतरती है तो उसे यहाँ एक अजीब सा pendant मिला जिसे उसने उठा लिया और उठाते ही उसके ऊपर अचानक दो सोल्स ने यानी दो आत्माओं ने हमला कर दिया। वो देखती है कि ये दोनों सोल्स छोटे बच्चों की थी। उनसे बचने के लिए वो बेचारी लंगड़ाते हुए यहाँ से भाग जाती है, लेकिन ज्यादा दूर तक वो भाग भी नहीं पाई, रास्ते में ही गिर गई और यहाँ पर उसे उसकी दोस्त भी मिल गई। अब क्योंकि Naomi को लग रहा था कि पहले उसकी दोस्त उसे छोड़कर भागी है, इसीलिए Naomi उसे बहुत बुरा भला कह देती है, उसकी मदद भी नहीं लेती और दुखी होकर उसकी दोस्त वहाँ से भाग जाती है। उस दूसरी लड़की के यहाँ से जाते ही अब Naomi को अजीबो गरीब आवाज़ सुनाई देने लगी थी, जिसे सुनते हुए उसके कानों में दर्द होने लगा और फिर वो बेहोश हो गई। दूसरी तरफ अब हमें Satoshi और उसकी बहन को दिखाया जाता है जो जब हॉलवे में भाग रहे थे तो तब उन्हें हॉलवे में बहुत सारी लाशें दिखाई दी। Satoshi की बहन ये देखकर बहुत ज्यादा डर गई। अब उसे वॉशरूम जाना था। Satoshi उसे लेकर वॉशरूम में जाता है, लेकिन फिर यहाँ से उसकी बहन गायब हो जाती है। वो बुरी तरह घबरा चुका था। अभी वो इस सदमे से बाहर निकला ही नहीं था कि उसके सामने एक सोल आ गई जिसके मुंह से खून निकल रहा था। इसे देखकर वो डर गया, उसने चीख मारी और वो सोल भी वहां से चली गई। यहाँ अब हम Shinozaki को देखते हैं जो अभी भी उसी किताब को पढ़ रही थी और यहाँ से बाहर निकलने का रास्ता ढूंढ रही थी। इस किताब के मुताबिक उसे पता चलता है कि जो नर्स और तीन बच्चे मारे गए थे उनको school के कोऑर्डिनेटर की सोल ने मारा था। एक बच्ची का तो अभी तक कुछ पता ही नहीं चला और दो की जब डेड बॉडीज मिली थी तो उनकी जुबान कटी हुई थी। उसने आखिर उस तीसरी बच्ची के साथ क्या किया था ये बात अभी तक किसी को नहीं मालूम। खैर फाइनली इन्हें इसी किताब के जरिए ये बात भी पता चल जाती है कि एक ऐसा ritual भी यहाँ मौजूद है जिसे करने से ये लोग दोबारा अपनी दुनिया में जा सकते हैं, लेकिन उस ritual का पेज यहाँ से फटा हुआ था और ऐसे ये काम करना भी उनके लिए मुश्किल हो गया था। ये लोग अब उस फटे पेज को ढूंढने का फैसला करते हैं। Shinozaki जब इस रूम से बाहर निकलती है तो उसे हॉलवे के अंदर Naomi की डायरी मिली। उसने जब डायरी को उठाकर देखा तो उसमें Naomi और Satoshi की एक पिक्चर थी। वो दोनों बहुत अच्छे दोस्त थे, लेकिन Shinozaki भी Satoshi को पसंद करती थी, इसलिए ये पिक्चर देखकर उसे बहुत गुस्सा आया और उसने ये डायरी छुपाने का फैसला किया। इसी डायरी के अंदर Naomi ने अपना वो डॉल वाला पेज भी रखा था। खैर ये डायरी पॉकेट में रखने के बाद Shinozaki अपने साथी के साथ एक रूम के अंदर जाती है जहाँ उसे अपनी दूसरी क्लास फेलो नजर आई। वो क्लास फेलो यहाँ दो सोल्स से बातें कर रही थी, वो भी बिना डरे। उसने इन दोनों सोल्स को अपना दोस्त बना लिया था। वो चाहती थी कि जिस वजह से ये दोनों सोल्स इस दुनिया में फंसी हुई हैं उस वजह को ढूंढकर वो इन दोनों सोल्स को आराम दे दे और इन्हें सोल्स की दुनिया में पहुंचा दे। यही बात वो Shinozaki और उसके साथी को भी बताती है। उसका साथी उन दोनों सोल्स को देखकर बुरी तरह डर चुका था। वो इस लड़की से कहता है दूर हटो इन सोल्स से, और ये सुनकर उन दोनों सोल्स को गुस्सा आ जाता है और वो अपना गुस्सा अपने ही दोस्त यानी इस लड़की के ऊपर उतार देते हैं और उसे उठाकर दीवार के ऊपर इस तरह से मारते हैं कि उसकी बॉडी के टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं और सारे के सारे टुकड़े दीवार के साथ ही चिपक जाते हैं। ये देखकर तो जैसे इन दोनों को भी होश नहीं रहा था। सीन कट होकर हमें Naomi को दिखाया जाता है जो हॉलवे के अंदर बेहोश हुई थी और अब जब उसे होश आया तो वो वॉशरूम में थी। उसने सामने देखा तो वहाँ उसकी दोस्त की डेड बॉडी लटकी हुई थी। ऐसा लग रहा था कि जैसे उसने सुसाइड की हो। ये देखकर वो बुरी तरह डर गई। उसे समझ नहीं आ रही थी कि उसके दोस्त के साथ क्या हुआ। वो अब अपने आप को कसूरवार ठहराने लगी थी कि उसने अपनी दोस्त को इतनी बुरे तरीके से ट्रीट किया था कि उसने दुख में अपनी जान ही ले ली। शौक में काफी देर तक वो वॉशरूम में ही बैठी रही और तब Satoshi उसके पास आया जो पहले अपनी बहन के इस वॉशरूम में गुमने की वजह से डरा हुआ था। वो देखता है कि Naomi के पाँव पे चोट लगी थी, वो चल नहीं पा रही थी, इसीलिए वो उसे उठाकर आगे बढ़ता है। यहाँ इनका एक और क्लास फेलो अब उस रूम में आता है जिस रूम में उन सोल्स ने एक लड़की को दीवार पे मार के मार दिया था। लड़की के जिस्म के टुकड़े और खून को दीवार पे लगा देखकर वो पागल हो गया। Shinozaki और उसका साथी अब एक अजीब से कमरे में पहुंचे थे जहाँ एक फ्रिज और कुछ टेप्स रखी थी। फ्रिज के अंदर उन्हें कुछ जुबानें मिलती हैं और वो समझ जाते हैं ये जुबानें उन्हीं बच्चों की हैं जिनकी सोल्स को उन्होंने देखा है। उनको लगता है कि अगर वो ये जुबानें उन बच्चों को दे देंगे तो वो लोग पूरे हो जाएंगे और ऐसे वो सोल्स अपनी दुनिया में यानी सोल्स की दुनिया में चली जाएंगी। अब यहाँ पर हम Satoshi की बहन को देखते हैं जिसके पीछे school के प्रिंसिपल की सोल पड़ चुकी थी, जिससे बचने के लिए वो एक रूम में छुप जाती है और उसी रूम में उस प्रिंसिपल की सोल को वो पागल हुआ लड़का दिख जाता है जिसे गुस्से में वो कुछ इस तरह से मारता है कि उसका सर बिल्कुल क्रैश ही हो गया। और ये देखकर Satoshi की बहन बुरी तरह डर गई। इससे पहले कि वो चिल्लाती थी, यहाँ पर एक छोटी लड़की आकर उसे यहाँ से बचा के ले जाती है। अब सीन कट होकर हम दोबारा Satoshi और Naomi को देखते हैं जो चलते हुए उसी रूम तक आ गए थे जहाँ पर Shinozaki भी थी। इस रूम से Shinozaki को जो टेप मिली थी वो उसे Satoshi को दे देती है, जो उसे जब कंप्यूटर में चलाकर प्ले करता है तो इन्हें मालूम होता है कि ये वीडियो उसी ने बनाई थी जिसने वो ritual वाली बुक लिखी थी। पहले उस राइटर की किताब में उस बच्ची के गायब होने के बारे में नहीं बताया गया था और वही कहानी मुकम्मल करने के लिए वो भी वही ritual करके इस दुनिया में दोबारा आया था, क्योंकि वो जानता था कि वो छोटी बच्ची की कहानी जानने के बाद दोबारा ritual करके अपनी दुनिया में वापस चला जाएगा। लेकिन अफसोस कि यहाँ आते ही उसके एक साथी को प्रिंसिपल ने हथौड़े से मार डाला, जिसे देखकर ये चारों बच्चे बहुत ज्यादा डर जाते हैं। इसके बाद वो राइटर बताता है कि मैं ये ritual पूरा नहीं कर पाऊंगा क्योंकि इस ritual पूरा करने के लिए इस दुनिया में जितनी भी सोल्स फंसी हुई हैं उनको आजाद करवाना जरूरी है, जो मैं नहीं कर पाया। उसके हाथ में इस टाइम वही पेज था जिसके अंदर दोबारा असल दुनिया में वापस जाने का ritual था। वीडियो के आखिर में वो राइटर मारना चाहता है, लेकिन इसी वीडियो के जरिए आखिर Satoshi उस कागज का पता चला ही लेता है। इन्हें अब वापस जाने वाले ritual का तरीका मिल गया था। इन्हें अब उस कागज की डॉल के वो सारे टुकड़े चाहिए थे जिन्हें फाड़ कर ये लोग यहाँ तक पहुँचे थे। यहाँ सभी लोगों के पास अपने अपने टुकड़े मौजूद, लेकिन Naomi के पास नहीं था क्योंकि Naomi ने अपना कागज का टुकड़ा अपनी डायरी में रखा था और उसकी डायरी तो गुम हो गई थी, लेकिन किस्मत से वो डायरी तो Shinozaki को ही मिली थी। अब Shinozaki Naomi को एक कागज का टुकड़ा दे देती है, ये कहते हुए कि ये उसी डॉल का फटा हुआ टुकड़ा है। हालांकि हमने देखा कि वो झूठ कह रही थी। उसने ऐसा इसलिए किया क्योंकि वो Naomi से जलती है, क्योंकि Satoshi Naomi को चाहता है और Shinozaki Satoshi के साथ रहना चाहती है। वो जानती थी कि अगर Naomi का टुकड़ा नकली होगा तो वो असली दुनिया में भी नहीं जा पाएगी और ऐसे फिर Shinozaki और Satoshi दोनों साथ रहेंगे। खैर, ये टुकड़ा देने के बाद अब Shinozaki जाती है अपने साथी के साथ उन दोनों सोल्स के पास जिनकी टंग उन्हें फ्रिज से मिली थी। ये टंग्स लेते ही वो दोनों सोल्स खुश हो जाती हैं। ऐसे उनकी बॉडी पूरी होते ही school के अंदर लाइट तो आ जाती है, लेकिन Shinozaki और उसका साथी देखते हैं कि वो सोल्स आज़ाद नहीं हुई थी, वो इस दुनिया से गायब नहीं हुई थी। यानी इसका मतलब कि अभी भी कोई चीज़ ऐसी थी जो इन सोल्स को परेशान कर रही थी। Shinozaki के पूछने पर ये सोल्स Shinozaki को हाथ लगाकर एक वीएन दिखाते हैं, जिसमें वो देखते हैं कि इन दोनों छोटे बच्चों को school के डायरेक्टर की सोल ने नहीं मारा था, बल्कि उस छोटी बच्ची की सोल ने मारा था, जिसके बारे में इन्हें पता चला है कि वो गायब है। सिर्फ यही नहीं, वो बच्ची अभी भी लोगों को मारती जा रही थी और इस दुनिया का कर्ज खत्म करने के लिए इन्हें उस बच्ची की सोल को रोकना था। Shinozaki अपने साथी के साथ मिलकर उस बच्ची की सोल को रोकने के लिए जाती है, जहां हमें देखने को मिलता है कि उस बच्ची की सोल पहले ही Satoshi की बहन को पकड़ चुकी है। उसने Satoshi की बहन को बेड से लिटाकर उसके हाथ पांव बांधे हुए थे। वो पहले एक अम्ब्रेला को Satoshi की बहन के जिस्म में स्टैब करती है और फिर कैंची से उसकी जुबान भी काट देती है। जितनी देर में Shinozaki और उसका साथी यहाँ पहुंचे थे, उस बच्ची की सोल के सारा काम कर चुकी थी और ये देखकर Shinozaki सुन रह गई। होश में आने पर Shinozaki फौरन Satoshi की बहन को उठाकर वहां से भागती है और हम देखते हैं कि पीछे से उस बच्ची की सोल हंस रही थी, जैसे वो ये काम करके बहुत खुश हुई हो। Shinozaki और उसके साथी का अब सामना हो जाता है डायरेक्टर की सोल से, जो अब Shinozaki को मारना चाहता था, लेकिन Shinozaki का साथी उसे बचाने के लिए उस सोल का सामना करता है और यहाँ खुद ही सोल से मार खा लेता है। उसको रास्ते से हटाने के बाद ये सोल दोबारा Shinozaki की तरफ बढ़ी तो एक और मर्तबा उसका साथी हिम्मत करते हुए पास पड़ी एक स्टिक लेकर उठा और उसने उस सोल के जिस्म के अंदर स्टैब कर दिया। ऐसे वो सोल मर गई और Shinozaki भी बच गई, लेकिन अफसोस कि वो नहीं बच पाया क्योंकि पहली सोल ने जो उसके ऊपर हमला किया था उसकी वजह से वो अब मारा गया। अब सीन कट होकर हम Satoshi और Naomi को देखते हैं, जिनके सामने उस ईवल बच्ची की सोल आ चुकी है। इसको देखकर ये दोनों ही डर गए थे। Satoshi डर कर यहाँ से भाग जाता है, लेकिन Naomi भाग नहीं पाती और वो जाकर एक रूम में छुप जाती है। इस रूम के अंदर बहुत सारे सीसीटीवी कैमरास की फुटेजेस थी। इनको देखकर Naomi को अपने दोस्त की याद आती है जो वॉशरूम में मारी गई थी। वो अब उसकी मौत की वजह जानने के लिए सीसीटीवी की फुटेज जब रिवाइंड करती है तो ये देखकर उसके होश ही उड़ गए कि उसने खुद अपने दोस्त को मारा था। इसलिए नहीं कि उसके दोस्त ने उसे धोखा दिया था, बल्कि इसलिए कि उस ईवल बच्ची की सोल ने Naomi को पूरी तरह पोजेस कर लिया था, यानी अपने काबू में कर लिया था। इसी के चलते Naomi ने अपने दोस्त को मार डाला। ये देखकर वो बुरी तरह रोने लगी। उसे अफसोस हो रहा था कि वो कैसे अपनी जान से प्यारी दोस्त को मार सकती है। रोते हुए वो अपनी दोस्त से माफ़ी मांगती है और उसे कहती है, मैं तुम्हें कभी नहीं मारना चाहती थी, लेकिन नहीं जानती मैं, मेरे से ये सब कैसे हो गया। वो ये सब बातें कर ही रही थी कि अचानक उसकी दोस्त की सोल भी उसके पीछे आ गई, जो उससे कहते हैं, मैं जानती हूँ तुमने ये जानबूझ कर नहीं किया, इसीलिए मैंने तुम्हें माफ किया। तभी Naomi की नजर अब कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर पड़ती है, जहाँ उसने देखा कि वो इवल सोल अब Satoshi के ऊपर हमला करने वाली थी। वो फौरन उसे बचाने के लिए बाहर गई। सीन कट होकर हमें Shinozaki को दिखाया जाता है, जो Satoshi की बहन की बॉडी लिए एक जगह सुन बैठी थी कि तभी कोई सोल उसके लिए एक मैसेज लिख कर जाती है, जिसमें लिखा था, तुम बेसमेंट में जाओ। इधर Naomi जो Satoshi को बचाने के लिए आई थी, एकदम से Naomi को देखते ही वो सोल यहाँ पर सब कुछ छोड़ छाड़ कर भाग गई। और तब Naomi को पता चला कि उसने जो लॉकेट जमीन से उठाया था, शायद उसी को देखकर ये सोल भागी थी। ये लोग जैसे ही अब उस लॉकेट को खोलते हैं तो उन्हें एक वीएन देखने को मिलता है, पास्ट का वीएन, जिसमें इस दुनिया की सारी मिस्ट्री थी। असल में उस ईवल बच्चे की मॉम उस school की नर्स थी, जिसे school के डायरेक्टर ने सीढ़ियों से धक्का देकर मार दिया था और ये चीज़ उस बच्ची ने देख ली थी। अपनी मॉम का मर्डर होते उस बच्ची ने देखा था। ये बात डायरेक्टर को भी पता चल गई और फिर डायरेक्टर ने उस बच्ची का भी गला घोट के उसे भी मार डाला। फिर ये दोनों मर्डर्स छुपाने के लिए डायरेक्टर ने इन दोनों की डेड बॉडीज को बेसमेंट में छुपा दिया था और बस उसी दिन से उस बच्चे की सोल इस school के अंदर भटकने लगी थी और कर्ज की शुरुआत हुई थी। आहिस्ता आहिस्ता करके उस बच्चे का गुस्सा इतना बढ़ गया कि उसके गुस्से की वजह से यहाँ एक पैरेलल यूनिवर्स बन गया। ये कहानी जानने के बाद Naomi ये बात तो समझ जाती है कि अगर ये लोग उस बच्चे की सोल का गुस्सा ठंडा कर लेंगे तो ये सब कुछ ठीक करने में कामयाब हो सकते हैं। खैर, ये लोग अब दोबारा pendant में देखते हैं और इनका वीएन कंटिन्यू हो जाता है, जहाँ ये लोग देखते हैं कि मरने के बाद उस बच्ची की सोल डायरेक्टर को बहुत ज़्यादा तंग करने लगी थी। इसीलिए डायरेक्टर ने बेसमेंट में जाकर उस बच्ची की जुबान को ही काट दिया और इसी चीज़ का बदला लेने के लिए अब ये बच्ची जिसको भी मारती है उसकी जुबान काट देती है। खैर, अब ये दोनों ये मामला सुलझाने के लिए बेसमेंट में जाते हैं, जहां इन्हें Shinozaki भी मिली। ये लोग वहां जाकर उस बच्ची की लाश को जैसे ही देखते हैं तो एकदम से वो लाश जिंदा होकर बैठ गई और Satoshi पूरी तरह डर गया। उसे पैनिक होते हुए पास पड़ा पत्थर उठाया और जोर जोर से उस बच्ची के सर को मारने लगा, यहाँ तक कि उसका सर क्रश हो गया। Naomi और Shinozaki देखकर बुरी तरह डर गई। Naomi ने उससे कहा, बस भी करो Satoshi, क्योंकि जो वो देख पा रही थी वो Satoshi नहीं देख पा रहा था। उस लड़की ने, उस ईवल सोल ने Satoshi को पोजेस कर लिया था और इस पोजेशन में उसने सोल के बजाय अपनी ही बहन को मार डाला था और ये चीज़ रियलाइज होने पर वो खुद भी कांप जाता है। इसी सब के दौरान पीछे से उस बच्चे की सोल Naomi को कैंची से स्टैब करने लगती है और कहती है, मैं तुम सबको मार दूंगी ताकि सोल्स की दुनिया में मेरी मॉम अकेली ना रहे। ये सुनकर Naomi फौरन अकल दिखाती है और इस सोल से बात करने की कोशिश करती है। वो कहती है, देखो तुम्हारी मॉम कभी भी किसी को मारना नहीं चाहेंगी, तुम उनका बदला अगर हमसे ले रही हो तो ये ठीक नहीं है। लेकिन ये सोल उनकी एक बात नहीं सुनती। वो दोबारा Naomi के ऊपर हमला करने ही वाली थी कि Naomi इस टाइम उसके सामने वही pendant ले आई जिसकी वजह से वो पहले गायब हुई थी। इस pendant के खुलने पर हमने देखा कि इस pendant में उस बच्ची और उसकी मॉम की फोटो थी। इस pendant को देखते ही वो सोल इमोशनल हो जाती है और तभी उसे अपनी मॉम याद आती है और मॉम की याद आते ही उसे फील होता है कि उसकी मॉम उसे पीछे से गले लगा रही है। अपनी मॉम के प्यार का एहसास मिलते ही उस लड़की का सारा गुस्सा खत्म हो चुका था और गुस्से के खत्म होते ही वो कर्ज भी, ये कर्ज खत्म होते ही अब ये दुनिया भी टूटने लग जाती है। इससे पहले कि दुनिया पूरी तरह खत्म हो जाती, इन्हें यहाँ से बाहर निकलना था। Naomi Satoshi को थप्पड़ मारकर उसे जगाती है और यहाँ से भागने को कहती है। ये लोग उस पेज को ढूंढते हैं जिसके ritual के जरिए ये लोग अपनी दुनिया में वापस जा सकते थे। तीनों ही अब इनकांटेशन करते हैं, यानी ritual का उलट करते हैं और अपनी दुनिया में वापस जाने के लिए अपने पास मौजूद उस डॉल के पेजेस को मिला देते हैं। ऐसा करते ही जमीन जोर से हिलती है, इन्हें तेज रोशनी दिखाई देती है और फाइनली ये लोग अपनी दुनिया में अपने school में पहुंचा दे। दुनिया में आते ही सबसे पहले हमें Naomi को दिखाया जाता है, हालांकि उसके पास तो पेपर भी नकली था और साथ ही हम Shinozaki को भी बैठा हुआ देखते हैं। इन दोनों ने ही दूसरे यूनिवर्स में Satoshi का हाथ पकड़ा हुआ था, लेकिन अब असली दुनिया में देखते हैं कि Satoshi का एक हाथ Naomi के हाथ में है और दूसरा हाथ Satoshi के हाथ में, और वो खुद इस असली दुनिया में नहीं आ पाया। ऐसा इसलिए था कि Satoshi के पास असली गुड़िया का पेपर नहीं था। उसने Shinozaki को चालाकी करते हुए देख लिया था कि वो Naomi को असली पेपर नहीं दे रही, इसीलिए उसने बहाने से अपना पेपर Naomi के साथ चेंज कर लिया। ऐसे ही Naomi असली दुनिया में आ गई। उसने अपने प्यार के लिए अपने आप को सेक्रीफाइस कर दिया और Shinozaki का सारा प्लान फेल हो गया, जिसके दुख में अब वो ये पूरी जिंदगी गुजार देगी कि उसने अपने ही जलन में अपने प्यार को खो दिया। और बस यही दिखाते हुए ये कहानी यहाँ ख़त्म हो जाती है।